नमस्कार। एक ऐसा मंदिर जो धार्मिक स्थलों में बेहद खास है, Guinness Book of World Records में शामिल ये मंदिर अद्भुत और बेमिसाल है। मैं बात अक्षरधाम मंदिर की कर रहा हूँ। यह दुनिया का सबसे विशाल हिंदू मंदिर परिसर होने के नाते छब्बीस दिसंबर दो हज़ार सात को Guinness Book of World Records में शामिल किया गया। अक्षरधाम मंदिर, जिसे स्वामी नारायण अक्षरधाम मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, दिल्ली के सबसे अच्छे पर्यटक आकर्षणों में से एक है, जिसको देखने के लिए दुनिया के हर कोने से लोग आते हैं। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक भी रविवार को दिल्ली के अक्षरधाम मंदिर में जाएंगे। इस कड़ी में मंदिर के बाहर सुरक्षा व्यवस्था कड़ी की जा रही है। मंदिर के एक अधिकारी ज्योतिंद्र दवे ने इस कड़ी में क्या कुछ कहा, सुनिए।
तैयारियां हैं आप लोगों की,
देखिए, हम लोग ने तो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर के उपरांत जो भी हेड ऑफ the state यहाँ आना चाहते हैं उसके लिए सब कुछ प्रिपरेशन करके ही रखा है, लेकिन उससे हम सबको विनती करते हैं कि आप हमको पहले से बता दीजिए। अभी अनफॉर्चुनेटली एक दो जो है उन्होंने बताया कि हाँ हम आएंगे, लेकिन ये तीन दिन में या चार दिन में जब तक यहाँ रहते हैं कब आएंगे वो एग्जैक्ट टाइम नहीं बताया है। अच्छा, हम लोग अक्षरधाम सोमवार को बंद रखते हैं, तो अभी ये हमको समय बताए तो हम उसको कुछ कह सकते हैं। और they are so busy that they are not giving us exact time. लेकिन हमको ऐसा पता चला है कि Britain high commission high commission की ओर से कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ ब्रिटेन आने वाले हैं।
लेकिन टाइमिंग का अभी कुछ पता नहीं चला।
टाइमिंग का पता नहीं है, लेकिन हमने रिक्वेस्ट की है कि हो सके तो आप मंदिर दस बजे खुलता है अक्षरधाम, उसके पहले आ जाइए, तो क्या है आपको भी तकलीफ कम हो और जो आने वाले हैं उसको भी तकलीफ कम हो, क्योंकि सिक्योरिटी की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो हम लोग ने तो रिक्वेस्ट की है, अभी वो जब आएंगे तब।
ये तो बात ब्रिटिश पीएम की थी, पर हर कोई जो दिल्ली आता है वो इस मंदिर का दर्शन करना चाहता है। और शायद आपने भी दीदार किया होगा अक्षरधाम मंदिर का अगर आप दिल्ली आए होंगे तो। अगर नहीं किया है तो कोई बात नहीं, आप अभी इसकी विशेषताएं व इससे जुड़ी खास बातों को जान लीजिए। करीब एक सौ एकड़ भूमि में फैले इस मंदिर को ग्यारह हजार से ज्यादा कारीगरों की मदद से बनाया गया। इस मंदिर को बनाने में स्टील, लोहे और कंक्रीट का इस्तेमाल नहीं किया गया है, जानकर आपको हैरानी होगी। गुलाबी, सफेद संगमरमर और बलुआ पत्थरों के मिश्रण से यह मंदिर बना है। श्री अक्षर पुरुषोत्तम स्वामी नारायण संस्था के प्रमुख स्वामी महाराज के नेतृत्व में इस मंदिर को बनाया गया था। मंदिर को बनाने में लगभग पांच साल का समय लगा था। करीब एक सौ एकड़ भूमि में फैले इस मंदिर को ग्यारह हजार से ज्यादा कारीगरों की मदद से बनाया गया।
पूरे मंदिर को पांच प्रमुख भागों में विभाजित किया गया है। मंदिर में उच्च संरचना में दो सौ चौंतीस नक्काशीदार खंभे, नौ अलंकृत गुंबदों, बीस शिखर होने के साथ बीस हजार मूर्तियां भी शामिल हैं। मंदिर में ऋषियों और संतों की प्रतिमाओं को भी स्थापित किया गया है। मंदिर के कुछ प्रमुख आकर्षण जो आपको नजर आए और दिलो दिमाग में छप जाएं, ऐसे भी जगह हैं, ऐसे भी आकर्षण हैं। मैं बात सहज आनंद वाटर शो की कर रहा हूं। यह आश्चर्यजनक वाटर शो चौबीस मिनट के लिए चलता है। कई रंग के लेजर, पानी के नीचे की लपटें, चलचित्र सामग्री और पानी की तेज धारे इस शो को बहुत आकर्षक बनाते हैं। इसमें केना उपनिषद से संबंधित कहानियों को दिखाने के लिए मीडिया के विभिन्न माध्यमों का उपयोग किया जाता है। और जी हाँ, अब थोड़ा सा और आगे अगर बढ़ें तो विशाल फिल्म स्क्रीन नीलकंठ यात्रा जो है, यह फिल्म एक बच्चे योगी नीलकंठ वर्णी पर आधारित है। इस स्क्रीन में छह से अधिक कहानियों पर बनी फिल्मों को दिखाया जाता है, जो आपको बेहद अच्छा लगेगा। वही अगर अभिषेक मंडप की बात करें, जी हाँ अभिषेक मंडप की, तो इसमें नीलकंठ वर्णी की मूर्ति का जलाभिषेक किया जाता है, जिसमें भजन और प्रार्थनाएं होती हैं। आगंतुकों को मूर्ति का अभिषेक करने की अनुमति है। अक्षरधाम में अनुमति मिलना समझ सकते हैं आप। म्यूजिकल फाउंटेन तो एकदम निराला है, एकदम निराला अनुभव, जिसको आप खुद अक्षरधाम आकर के फील कीजिएगा। संध्याकालीन आयोजित होने वाला यह संगीतमय फवारा भगवान, मनुष्य और प्रकृति के बीच परस्पर निर्भरता प्रदर्शित करता है। मंदिर, हॉल ऑफ वैल्यू, विशाल film screen, boat ride, Bharat Upvan, ये खास आकर्षण है अक्षरधाम में। कुछ मंदिर के रूल रेगुलेशंस भी हैं और कहीं के भी रूल रेगुलेशंस हों उसको जाना काफ़ी ज़रूरी होता है, बेहद ज़रूरी होता है। तो ये भी जान लीजिए आप। मंदिर के अंदर सभी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट जैसे कि mobile phone, camera, digital watch जो है आदि सख्त वर्जित हैं। आप मोबाइल फ़ोन मंदिर परिसर के अंदर नहीं ले जा सकते हैं। जी हाँ, सुरक्षा कारणों से आगंतुक अपने मोबाइल फ़ोन मंदिर परिसर के अंदर नहीं ले जा सकते हैं। और अगर इसके अलावा और क्या क्या रूल रेगुलेशन उसे भी जान लीजिए। प्रवेश करने के लिए ड्रेस कोड भी बना है। आपके कपड़े कंधे और घुटने तक ढके होने चाहिए, क्योंकि वस्त्र भी संस्कार व संस्कृति के परिचायक होते हैं। और आखिरकार अब वक्त हो चला है सबसे ज़रूरी बात बताने की, और सबसे ज़रूरी बात इसलिए बताने जा रहा हूँ, टाइमिंग को लेकर के है ये बात। टाइमिंग को लेकर जाना ये बेहद ज़रूरी है। अक्षरधाम मंदिर में शाम छः तीस बजे के बाद एंट्री क्लोज यानी कि प्रवेश बंद कर दिया जाता है। मंडे यानी कि सोमवार को यह मंदिर बंद रहता है। तो इस दिन अगर आप जाते हैं तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, और इतने टाइम के बाद जाते हैं साढ़े छः के बाद शाम में तो, तो भी कोई फ़ायदा नहीं, आप मंदिर का दीदार नहीं कर पाइएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये जानकारी कैसी लगी, और फिलहाल मुझे यानी कि हैप्पी रोशन को दीजिए इजाज़त, और ऐसे ही इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहिए India News के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ। धन्यवाद।